सुप्रभात दोस्तों, ध्रुववाणी शुभवाणी इस सेगमेंट में हम लोग पिछले कुछ हफ्तों से isha Upanishad के विभिन्न मंत्र हम लोग पढ़ रहे थे। तो आज हम लोग और एक मंत्र लेके आए हैं। तो ये उपनिषद हम जिस किताब से पढ़ रहे हैं, पहले उसका नाम हम बोल देते हैं। उपनिषद अखंड संस्करण हरफ प्रकाशनी से प्रकाशित इस किताब से हम पढ़ रहे हैं और इस किताब को अनुवाद और संपादना किए हैं इस किताब की अतुल चंद्र सेन, सीतानाथ तत्वभूषण और महेश चंद्र घोष महाशय की तरह, इन लोगों की तरह विद्वज्जनों ने। तो आइए शुरू करते हैं। हर उपनिषद पाठ के पहले शांति पाठ करना आवश्यक होती है, तो चलिए शुरू करते हैं शांति पाठ से। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शांति शांति शांति। हम जो परमात्मा है, जो सब कुछ है, जो परम ब्रह्म है, जिनके पूर्णत्व में किसी भी चीज़ की सृष्टि से या किसी भी रूप में जन्म से उनकी, जिनकी पूर्णत्व में कोई भी परिवर्तन नहीं होती है, उस पर, उन परम ब्रह्म से हम आग्रह करते हैं कि वो हमारे मन को, वो हमारे जीवन को, वो हमारे साधना को एकीभूत करके स्थिर कर दें। आइए शुरू करते हैं isha Upanishad के पाठ। ईशा वास्यमिदं सर्वं यत्किंच जगत्यां जगत् तेन त्यक्तेन भुञ्जीथा मा गृधः कस्यचिद् धनम्। कुर्वन्नेवेह कर्माणि जिजीविषेत सतं समः एवं तयि नान्यथेतो अस्ति न कर्म लिप्यते नरे। असूर्या नाम ते लोका अन्धेन तमसावृताः तांस्ते प्रत्याभिगच्छन्ति जे के चात्तहनो जनाः। इन तीन श्लोकों में कहा गया है परम ब्रह्म सर्वत्र विद्यमान है और हमें भोग भी करना है तो वो त्याग के साथ करना है और दूसरों के किसी भी प्रकार ऐश्वर्य में, ऐश्वर्य से हमें लोभ नहीं करना है। जो भी काम करना है वो कर्तव्य बोध से करना है और ऐसे अगर हम सौ साल भी जी जाएं तब भी हम लोग कर्म बंधन से मुक्त ही रहेंगे। और इसी प्रगति में, इसी यात्रा में अगर हम परम ब्रह्म के जो स्वरूप है उसको अगर हम समझ ना पाएँ तो हमारी इस यात्रा के बाद, मतलब इस जीवन के ख़त्म होने के बाद हम लोग का गति निम्न लोक में होगा, मतलब निम्नतर सत्य में हम रहेंगे, उच्चतर सत्य में हम पहुँचने से व्यर्थ रहेंगे। तो इससे क्या होगा, परम ब्रह्म तक पहुँचने में हमारी जो गति है, हमारी जो यात्रा है, वो थोड़ा सा, वो थोड़ा सा प्रलंबित हो जाएगा। तो इसके बाद क्या कहा गया है, इसके बाद वाले श्लोकों को चलिए पढ़ते हैं फिर से एक बार। अनेज देकं मनसो जबीयो नैनदेवा आप्नुवन् पूर्वमर्षत् तद्धावत अन्यानतेति तिष्ठत तस्मिन्नपो मातरिष्या दधाति। तदेजति तन्नैजति तद्दूरे तदन्तिके तदन्तरस्य सर्वस्य तदु सर्वस्यास्य बाध्यत। जस्तु सर्वाणि भूतानि आत्मन्येव अनुपश्यति सर्वभूतेषु चात्मानं ततो न विजुगुप्सते। जस्मिन् सर्वाणि भूतानि आत्मैवाभूद्विजानतः तत्र को मोहः कः शोक एकत्वमनुपश्यत। स पर्जगात् शुक्रमकामव्रणमस्नावीरं शुद्धमपापविद्धं कविर्मनीषी परिभुः स्वयंभूर्जाथा तत्थतो अर्थान् व्यदधात् शाश्वतीभ्यः समाभ्य। ये जो चौथे श्लोक से आठवें श्लोक तक, इसमें पहले दो श्लोकों में परम ब्रह्म के स्वरूप को वर्णन किया गया है। वहाँ पर ये कहा गया है, परम ब्रह्म जो हैं, परम ब्रह्म जो हैं वो एक हैं और गतिहीन हैं, तब भी वो मन से अधिकतर वेगवान हैं। वो देवता या इंद्रिय से प्राप्त नहीं होते हैं, क्योंकि वो सबसे पहले गमन करते हैं। और ये जो ब्रह्म या आत्मा है, ये अब और सबसे और जितने भी द्रुतगामी शक्तियां हैं उन सबसे शक्तिशाली है। और इसी ब्रह्म में प्रतिष्ठित होके ही प्राण शक्ति जगत के समस्त शक्तियों को, समस्त ऊर्जाओं को धारण करती हैं। वे चलते हैं और नहीं भी चलते हैं, वे दूर में हैं, वो निकट में भी हैं, वे समुदाय के अंतर में हैं, सबके अंतर में हैं और वो सबके बाहर में भी है।
और ये स्वरूप अब छठे श्लोक से ये कहा जा रहा है कि ये स्वरूप जो समझ लेता है, तो हम कैसे समझेंगे कि भाई वो हम, हमें वो उपलब्धि हो रहा है या सामने वाला थोड़ा बहुत आगे निकल गया है कि हाँ, मतलब तब हम लोग समझ सकते हैं कि हाँ भैया, उसको देख के हमें पता चलता है कि अच्छा, जब हमें सही में रियलाइज़ हो जाता है तो तब हमें कैसा लगता है। तो ये कह रहे हैं कि जो ब्रह्म से लेके घास तक है ना, तृण तक समस्त भूत में सब में खुद के आत्मा को ही दर्शन करते हैं, अर्थात अपने आत्मा से अतिरिक्त या आत्मा से पृथक और कुछ भी नहीं देखते हैं, और समस्त भूत में अपने ही आत्मा को दर्शन करते हैं। इस प्रकार दर्शन के बाद और किसी को आप घृणा नहीं कर पाते हो और किसी से कुछ छुपाने की कोशिश भी नहीं करते हो। जो इस प्रकार जान लिया है कि उसकी आत्मा ही इस समस्त में है और जो सर्व समस्त में एक ही आत्मा को दर्शन करता है या करती हैं, वे ज्ञानी हैं। मतलब उनको हम यहाँ पर आ, ऐसे बोल रहे हैं, मतलब उनको संबोधन कर रहे हैं कि वो ज्ञानी हैं। उस ज्ञानी उनको शोक या मोह कहाँ से होगा? क्यों? क्योंकि उनका कोई शोक या कोई मोह हो ही नहीं सकता। किस चीज़ से मोह करेंगे? अपने आप से? किस चीज़ से वो मोह करना मतलब किसी से कुछ चीज़ खोने की डर है, है ना? लेकिन किससे खोने की डर है? शोक करना क्यों है? कुछ चला गया है, इससे क्या चला गया है? सब कुछ है। <laughs> तो इसके बाद सातवें श्लोक से क्या कहा, सातवें श्लोक में तो कह दिया कि भाई छठे और सातवें में ये बोला जा रहा है कि भाई अगर आपको स्वरूप समझ में आ गया तो आपको पता चल जाएगा कि आप में ना किसी से छुपाने की मोह होगी, ना आपको किसी से बिछड़ने की गम होगी, आप स्थिर हो जाओगे, शायद आप खुश भी हो जाओगे। तो आठवें श्लोक में ये यहाँ पर बहुत सुंदर से बोला गया है कि भाई हो क्या, ये परम ब्रह्म है क्या, हो क्या नहीं, परम ब्रह्म है क्या और इनसे हमें क्या मिलता है, परम ब्रह्म क्या करते हैं, परम ब्रह्म है क्या, पहले जान लेते हैं बहुत सुंदर से, लेकिन बहुत कठिन, एक ही शब्द में बहुत कुछ संधि करके यहाँ पर डाला गया था, इसलिए उसको प्रोनाउंस करना मेरे लिए बहुत कठिन हो रहा था, क्योंकि हम तो देव भाषा बोल के इसको अभी इतना ज़्यादा व्यवहार नहीं करते मतलब इतना ज़्यादा इस्तेमाल मतलब व्यवहार नहीं करते हैं तो इसीलिए उच्चारण शुद्धि में अभी भी देर लगेगा, है ना? तो हम माफ़ी चाहेंगे पहले से। तो कहा, क्या कहा गया है कि आठवें श्लोक में कहा गया है कि वो सर्वत्र हैं, वो ज्योतिर्मय हैं, वो अशरीरी हैं, वो क्षत रहित है मतलब उसमें उन्हें कोई चोट नहीं लगता, उनमें स्नायु नहीं है और वो शुद्ध और अपाप विद्ध हैं। वो सर्वदर्शी हैं, सर्वज्ञ है, सर्वोपरि विद्यमान एवं स्वयंभू हैं। वे नित्यकाल से ही किसी भी जीव का यथाजत यथावित कर्मफल और साधना अनुसार उनको जो भी देना है, उनके लिए जो भी सही है, वो उसके लिए विधान करते हैं। मतलब उसके लिए वो वही करते हैं। मतलब कितनी बड़ी एक एक मतलब एक वाक्य है कि भाई तुम जिस पंथा में भी हो, जैसे भी हो, तुम्हारे कर्म फल अनुसार, तुम्हारी गति के अनुसार तुम कब भगवान से मिलोगे, वो सारे प्लानिंग उनके पास है और वो वैसे ही तुम्हें लेके जाएँगे। जो जो खामियाँ होने से तुम्हें खुद को आगे बढ़ाने की हिम्मत जुटेगी, तुम खुद को और परफेक्ट करोगे, क्योंकि उनके पास पहुँचना है यार, है ना? <laughs> सॉरी ऐसे मैं शब्द यूज़ कर लिया। तुम उनके पास पहुँचना है तो सबसे सुंदर होके पहुँचना है, सबसे जेन्युइन होके पहुँचना है, सबसे रियलिस्टिक होके पहुँचना है, तो वो वैसे ही आपको प्रोसेस करके लेके जाएँगे। तो ये तो था। अब हम चलते हैं नौवें श्लोक में। नौवा मंत्र में क्या कहा गया है? अंधं तमः प्रविशन्ति जे अविद्यामुपासते तयो भुव ईवते तमो जऊ विद्यायांग रता। ये जो श्लोक है, ये जो मंत्र है, इस मंत्र का अर्थ पहले हम लोग समझ लेते हैं, फिर हम लोगों को मतलब एक बहुत सुंदर सी चीज़ पता चलेगा कि कितना कॉन्ट्राडिक्शन है। और उस कॉन्ट्राडिक्शन में ही हम लोग मतलब एकदम मैथमेटिकल सिमुलेशन है कि भाई हमें ये, हम ये सटीक है प्रमाण नहीं कर पा रहे हैं तो पहले ये सटीक नहीं है ये प्रमाण करते हैं, प्रमाण करने की कोशिश करते हैं। अगर हम नहीं कर पाएँगे, मतलब फॉल्स फिलोसफी अगर प्रूफ नहीं हुआ तो then it is true. तो नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी में कैसे जाते हैं, चलिए देखते हैं पहले इस श्लोक का अर्थ। जो लोग अविद्या अर्थात अग्निहोत्रादि कर्म की उपासना करते हैं, वो लोग अदर्शनात्मक अज्ञान अंधकार में ही प्रवेश करते हैं। और जो लोग विद्या में अर्थात देवता की उपासना में रत हैं, वो लोग भी अधिकतर अंधकार में प्रविष्ट होते हैं, अंधकार में चले जाते हैं। अर्थ क्या है, मतलब क्या है? कहीं पर बोल रहे हैं भाई तुम अविद्या का पूजा करते हो, अविद्या का पालन करते हो, तो तब तुम्हारे लिए वो हानिकारी है। और जब तुम फिर से कहा जा रहा है उसी श्लोक के सेकंड पार्ट में कहा जा रहा है कि विद्यांगरता, मतलब तुम अगर विद्या में ही, विद्या को भी, अर्थात विद्या बोले तो देवताओं के पूजा में अगर अपने आप को लीन कर चुके हो, लीन नहीं सिर्फ विद्या देवताओं की उपासना में खुद को अगर नियोजित किए हो तो तब भी तुम अधिकतर अंधकार में चले गए हो। इसका अर्थ क्या है? मतलब हम जो पूजा कर रहे हैं वो गलत है, ऐसा बोल रहे हैं क्या? नहीं, ऐसा शायद नहीं बोल रहे हैं। आइए इसके अर्थ को समझते हैं। पहले शंकराचार्य महाराज की नोशन को समझ लेते हैं। विद्या इस शब्द का शब्द से आचार्य शंकर देवता ज्ञान समझाए हैं और अविद्या शब्द का शब्द से वो समझाए है कर्म को समझाया है। तो विद्या बोले तो देवता ज्ञान और अविद्या बोले तो कर्म को वो समझाए हैं। अब तब कर्म करना बुरा है, देवताओं को पूजना बुरा है, ये कहा गया है क्या? चलिए समझते हैं। यहाँ पर ये कहा गया है कि भाई मुझे ना, अच्छा मैं अपना एक आप लोगों से एक एक चीज़ शेयर करती हूँ कि हर किसी में शायद कुछ ना कुछ ऐब होता है, तो उस ऐब से ही हम शुरू करते हैं कि कोई आलसी होता है, कोई किसी को खाना पसंद आता है, किसी को और किसी चीज़ की लालसा होती है, किसी में ज़्यादा मात्रा में होता है, किसी में कम मात्रा में होता है, किसी को अपना शरीर को बहुत अच्छा दिखाने की मोह होती है तो किसी को शरीर किसी को आलस्य करना बहुत अच्छा लगता है। तो जैसे भी हो, या किसी को आलस्य करना नहीं आता हो, उसको कुछ फेम पाना है, उसको नाम कमाना है या उसको पैसा कमाना है, वो भी एक प्रकार का मोह है। कहीं पर भी जाओ भाई, वो मोह है। अब ऐसे जो काम हम लोग करते हैं उसको कहा जा रहा है अविद्या। अब सोच लीजिए, ये जीवन है, इस शरीर को धारण करना है, क्योंकि यही हमारे परम ब्रह्म के तरफ जो हम, हमारा जो यात्रा है, इसके लिए ये एक साधना का यंत्र है। इस यंत्र को सही रखना है, मतलब इस निर्मोह का अगर हम कर्म करते हैं तो तब वो अविद्या नहीं रहा। लेकिन अगर मैं ये सोचती हूँ ये शरीर को अच्छा लग रहा है तो ये करना है, मुझे पिज़्ज़ा खाना अच्छा लगता है तो मैं पिज़्ज़ा खाऊंगी, या मुझे ना उस लड़की को छेड़ना अच्छा लग रहा है, सही आ रहा है तो मैं छेड़ते रहूँगा, तो ये वाले चीज़ें अगर हम करते रहें, बहुत बहुत ही एक्सट्रीम मैं दो एग्जाम्पल दे दी, लेकिन अगर ऐसा है तो वो अविद्या हो गया। लेकिन मुझे अगर ये समझ में आ जाए कि मेरा ये साधना का यंत्र है, इसको स्वस्थ रखना है, हम मुझे कर्म करना है, कर्म करना है, लेकिन मुझे उन तक पहुंचने के लिए कर्म करना है, तब वो अविद्या नहीं रहता है। लेकिन मुझे उन तक पहुंचना है, लेकिन अगर ऐसा मैं छोड़ दिया तो मैं कुछ काम नहीं कर रहा हूँ, मैं कुछ भी काम नहीं कर रहा हूँ, कर रहा हूँ, मैं क्या कर रही हूँ, मैं सिर्फ एक मूर्त के सामने, या मूर्त नहीं छोड़ दो कहीं पर मैं चुपचाप बैठ के हाँ मैं भगवान को पूजा कर रहा हूँ। कौन से भगवान को? फलाना इस भगवान को, फलाना उस भगवान को, किसी भी नाम से पुकार लो भाई, लेकिन मेरे सामने तो वो किसी भी नाम से नहीं, वो नाम ही हमारे लिए बहुत बड़ा हो रहा है। हम उस नाम के मोह से जब आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं तो, तो तब वो देवता ज्ञान अव-, अवि-, अविद्या नहीं है, वो उससे थोड़ा सा आगे है, लेकिन फिर भी वो मुझे और भी गहरे अंधकार वाले मोह में लेके धकेल रहा है। क्यों? क्योंकि मैं उस मोह के ज-, उस नाम के मोह नहीं, उस नाम की जो एक लकीर है उसको हम, उस दहलीज को हम पार नहीं कर पा रहे हैं। अगर ऐसा हो गया तो भाई पहले तो आप भगवान के तरफ जाना ही नहीं चाह रहे थे, आप सिर्फ कर्म कर रहे थे और वो भी भोग के लिप्सा से। तो इससे क्या हो गया कि आप अविद्या का पूजा कर रहे हो। और फिर क्या हो गया, हमको ये लगा नहीं भाई ये सारे अविद्या हैं, छोड़ो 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 छोड़ो, हम ना सिर्फ पूजा पूजा पाठ ही करते रहेंगे। भाई जीवन है तुम्हारा, इस जीवन को धारण करने का कर्तव्य भगवान ने ही तुम्हें दिया है, तो तुम्हें करना क्या है, दोनों को साथ लेके चलना है। कर्म करो, कर्तव्य बोध में कर्म करो, और अगर आपको चाहिए, आपको अगर पूजा करना है तो किसी भी रूप में करो, जो भी रूप आपको पसंद आए उसमें ही आप उनका पूजा करो। लेकिन समझना ये है कि वो नाम, वो नाम हमारे लिए हमारा साधन बनना चाहिए। एक उदाहरण देती हूँ कि किसी भी पूजा से पहले हम गणेश भगवान को पूजा करते हैं। मैंने क्या कहा, गणेश भगवान को पूजा करते हैं, वो प्रथम पूज्य माने जाते हैं। लेकिन उसके बाद फिर हम उनसे परमिशन लेके आगे बढ़ते हैं। भाई उनका वही है, उस मंत्र में ये कहा गया है कि आप सर्व कार्य में हमें सिद्धि दे ताकि हम आगे बढ़े। लेकिन वो आगे तो बढ़ना है। हाँ, अगर आप परम ब्रह्म को श्री गणेश के रूप में देखते हो तो तब भी उनके पूजा के बाद भी आगे बढ़ना है। वो आगे क्या बढ़ना है कि उनका ध्यान करना है, ताकि उस नाम का, उस नाम का जो ऊर्जा है वो ऊर्जा उस नाम के उस आकार को से भी पड़े जो परम ब्रह्म है उसमें हम लोगों को मिलित कर पाए। तो क्यों, क्यों अगर हम श्री गणेश के मंत्र को देखें, वहाँ पर क्या कहा जाता है कि वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वथा। क्यों? मैं एक्चुअली ये मंत्र जब जाप कर रही थी तो करते करते मैं खुद ही सोच रही थी कि कौन कौन से वर्ड है, कहाँ पर मुझे रुकना चाहिए। फिर मुझे लगा नहीं, पूरा बोल देते हैं, गलत होगा तो आप लोग माफ़ करना मुझे। लेकिन क्यों क्यों गणपति महाराज को आ, क्यों सूर्य से, क्यों इस ऊर्जा से तुलना किया जा रहा है? क्योंकि उनका स्वरूप है वो, थोड़ी ना सिर्फ वो गणपति जी के वो मूर्त हैं, वो उस आकार में थोड़ी ना उनका ऊर्जा सीमित है, वो तो परम ब्रह्म है। परम ब्रह्म उस रूप में आपको अगर भाए तो परम ब्रह्म इतने आपके लिए आतुर हैं कि वो कभी दुर्गा रूप में आती हैं तो कभी वो गणेश रूप में आती हैं या और किसी रूप में। किसी के लिए जीसस क्राइस्ट हो सकता है, किसी के लिए निराकार परम ब्रह्म हो सकता है, किसी के लिए वो अल्लाह हो सकता है, कुछ भी है, लेकिन वो आपके लिए आतुर हैं। तो उस नाम में, उस नाम की, उस नाम की महिमा में मजो, उस नाम की महिमा में खो जाओ, उस नाम के मोह में मत पड़ो। क्योंकि ज़्यादातर होता क्या है कि हम उस नाम के मोह में सारे कर्म को त्याग देते हैं, लेकिन वो त्यागना भी ऐसा होता है, यार मैं ना पूजा कर रहा हूँ, मैं ना इबादत कर रहा हूँ, मैं ना ना प्रे कर रहा हूँ, कुछ ना कुछ तो चाहिए मुझे। अरे दुकान खुला है क्या भगवान ने? <laughs> भगवान ने दुकान खुला है क्या कि भाई एक किलो सुख चाहिए, उसके बदले में मैं तीन रोज़ तुम्हारे लिए या चालीस दिन तुम्हारे लिए या Different इसमें अगर हम देखते हैं तो हम देखेंगे कि कि ये जो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ गया था, बच्चों के कार्टून्स आ गए थे, अच्छा लगा।
Here are the top search results.
तो सिंपल सा ऐसा है कि भगवान ने दुकान खोला है क्या कि तुम चाल तुम चालीस दिन का या बारह दिन का या पच्चीस दिन का फास्ट रखोगे तो तुम्हें एक किलो सुख मिलेगा। दुकान है क्या? दुकान नहीं है भाई, सब कुछ तुम्हारा है, या ऐसे बोलूँ सब कुछ मेरा है। ये उपलब्धि करने के लिए तो ये यात्रा है। तो इसीलिए कर्म करना है, कर्तव्य बोध में करना है, और जिस रूप में भी हम पूजा कर रहे हैं, मतलब विद्या के साथ अविद्या दोनों को मिला के, दोनों को बैलेंस करके हमें आगे बढ़ना है। तो दोस्तों आज तो यहाँ तक ही था। आप लोगों के साथ हम ये उपनिषद पाठ करते हुए सूर्योदय देख रहे थे तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, इसीलिए एक्चुअली गणपति बप्पा की याद आ गई कि उनकी जो क्या बोले आ, उनकी वंदन वंदन नहीं मतलब उनकी ये मंत्र को मुझे याद आ गया, सूर्योदय देख रही थी इसीलिए। तो चलिए उनके ही वंदन से शेष इसको ख़त्म करते हैं आज। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सुसर्वदा। सबकी दिन शुभ हो, शुभमस्तु।